स्टूडेंट्स ये question chapter number one number system से है क्लास नाइन क्वेश्चन है। Classify the following numbers as rational और irrational यहाँ पे आप फाइव केसेस देख रहे हैं। तो सबसे पहले तो मैं आपको बताऊँ कि rational और irrational कैसे होते हैं कि जिन नंबर्स में स्क्वायर रूट रह जाएगा, हम कैलकुलेट करेंगे और अगर स्क्वायर रूट रह गया तो वो irrational होगा और जिनमें स्क्वायर रूट हट जाएगा इन केसेस में वहाँ पे हम उनको rational नंबर कहेंगे। जैसे फ़र्स्ट हमारे पास टू माइनस रूट फाइव अब टू माइनस रूट फाइव जो है वो किसी भी तरह से हमारे पास रूट फाइव जो है वो ये कैंसिल नहीं होगा, हटेगा नहीं। तो ये हमारे पास टू जो है वो rational नंबर है और रूट फाइव irrational नंबर है तो दोनों का जो डिफरेंस होगा वो irrational होगा। तो यहाँ पे जो हमारे पास आएगा पहले वाला वो हो गया irrational नंबर। सेकंड केस हमारे पास आ गया कि three plus root twenty three तो three plus root twenty three और माइनस रूट ट्वेंटी थ्री जब हम इनको सॉल्व करेंगे तो रूट रूट कट जाएँगे तो हमारे पास जो आंसर आएगा वो थ्री आएगा। और थ्री एक rational नंबर है तो ये हमारे पास बन गया rational नंबर। इसी तरह से थर्ड पे अगर हम चलते हैं, two root seven over seven root seven तो रूट सेवन रूट सेवन कट जाएँगे तो हमारे पास बचेगा टू बाई सेवन और टू बाई सेवन जो है वो एक rational नंबर है तो ये भी हमारे पास rational हो गया। One by root two root two जो है वो एक rational नंबर है तो इसका जो टोटल जो डिवीज़न आएगा या जो हमारे पास ये नंबर बचेगा वो irrational नंबर ही रहेगा। फिफ्थ है टू पाई पाई जो है वो एक irrational नंबर है, क्योंकि इसकी जो डेसिमल एक्सपेंशन है वो नॉन टर्मिनेटिंग और नॉन रिपीटिंग है तो इसका डबल भी irrational नंबर होगा तो ये हमारे पास भी irrational नंबर आया। तो ये हमारे पास सिर्फ़ एक, हमारे पास दो, सेकंड और थर्ड जो है वो rational नंबर है, फ़र्स्ट, फोर्थ और फिफ्थ irrational नंबर है, ये इसका आंसर है। Thank you.